एक चीज़ जब आप कुछ खरीदने जाइए, चाहे वो पार्ले जी का पैकेट हो बिस्किट का, या फिर ट्वेंटी ट्वेंटी का हो, या फिर गुड्डे का हो, जो भी अच्छा से अच्छा हो, वो मैं जो खाता हूँ बता आपको। <clears throat> अमर नमकीन हो गया, या फिर उसके बाद हल्दीराम का कोई भी नमकीन हो गया, या फिर कोई चिप्स हो गया, एक चीज़ आप चेक कर लीजिए, आप उसको ऐसे दबा दिया कीजिए, अगर वो निकल रहा है, अगर वो चिपक गया एकदम से, क्या हो दोनों पन्नी आपस में, ये पन्नी आप ऐसे दबाए एकदम चिपक गया तो पक्का है वो ख़राब हो चुका है, आप उसे मत लीजिए, ठीक है ना। अगर आप दबाते हैं पैकेट दब नहीं रहा है, उसमें हवा भरा हुआ है, नाइट्रोजन गैस है, तो वो आप तुरंत ले लीजिए, क्योंकि वो जो है सही है अभी। लेकिन जिसमें से गैस निकल गया है, हल्का सा भी सुराख हो गया है, तो वो ऑक्सीजन आ गया है, उपचयित हो चुका है, वो ख़राब हो चुका है, आप उसे ना लें। तो हेलो साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने YouTube channel Narendra kumar lectures के इस नए वीडियो में। दोस्तों आज हम लोग फिर से देखने वाले हैं कक्षा 10 विषय विज्ञान और पाठ नंबर 1 है। पाठ का नाम है आपका रासायनिक अपक्रियाएं एवं समीकरण। आपको यह जानकर ये आज खुशी होगी कि आज जो ये वीडियो बन रहा है इस चैप्टर का एकदम लास्ट टॉपिक है। आज के बाद इस चैप्टर में आपको कुछ भी नहीं पढ़ना है। कल से हम क्या करेंगे, दूसरा चैप्टर स्टार्ट करेंगे इसी का, ठीक है ना, केमिस्ट्री का ही दूसरा चैप्टर क्या किया जाएगा, स्टार्ट किया जाएगा। जितने भी वीडियो बनाए जा चुके हैं पूरे टॉपिक रिलेटेड सब पूरा ख़त्म हो गया है। आई बटन में लिंक आ रहा है, जब बाद में आप जाएंगे वीडियो जब ख़त्म होगा तब डायरेक्ट लिंक आएगा, आप वहां से क्लिक करके क्या कर सकते हैं, जा सकते हैं, ठीक। तो आइए बिना देरी किए हुए स्टार्ट करते हैं। आज आप जानेंगे जो कुछ भी आपने अभी तक पढ़ा है इस चैप्टर में, हो सकता है केवल आप देख पाएंगे, मतलब प्रयोगशाला में देख पाएंगे, लेकिन ये जो टॉपिक है ना, ये आप एकदम रियल लाइफ में देख पाएंगे। इसके पहले वाला जो आपने संक्षारण देखा था मोर्चा, वो भी आप रियल लाइफ में देख पाएंगे, और ये वाला भी आप अपने रियल लाइफ में क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं। इसे डेली रोज़मर्रा के कार्यों में आप इसे देख सकते हैं। तो आइए आज आपको फील कराते हैं, आ जाओ, आ जाओ लल्ला, फील कराते हैं तुम्हें। देखो यहाँ टॉपिक जो है vikritgandhita। आपको ये जानने की ज़रूरत है कि vikritgandhita किसे कहते हैं। तो आइए मैं पढ़ता हूँ, उसके बाद आपको समझाता हूँ। जब वसा युक्त, खैर वसा ऐसे लिख लेना, जब वसा युक्त या तैलीय खाद्य सामग्री को अधिक समय तक रखा जाता है तब उसके स्वाद और गंध में परिवर्तन आ जाता है, ठीक है ना। जैसे आप कोई तैलीय वसा युक्त, ये वसा युक्त है, अगर कोई पदार्थ है वसा युक्त है या फिर तेल से बना हुआ है, तो आप उसे जब ज़्यादा दिन तक रख देते हैं ना, तो उसका जो गंध है वो गंध बदल जाता है और उसका स्वाद भी बदल जाता है, दोनों बदल जाएगा, ठीक है ना।
क्या हो जाएगा बच्चा? आपने अभी तक ये जाना है कि जब वसा युक्त या तैलीय पदार्थ, ठीक है ना, जो खाद्य पदार्थ होगा, उसको अधिक समय तक जब आप रखते हैं, वायु के संपर्क में खुला रखते हैं, तो उसके स्वाद और गंध में क्या आ जाता है? परिवर्तन आ जाता है, ठीक। क्योंकि वायु की ऑक्सीजन, वायु जो है, वायु वायु में ऑक्सीजन है ना, ऑक्सीजन, क्योंकि वायु की ऑक्सीजन मतलब वायु में से ऑक्सीजन के संपर्क में आकर तेल या वसा उपचयित हो जाते हैं। उपचयन हो जाना, उपचयन का मतलब आपको बताया गया है, उपचयन अपचयन दोनों बताया गया है। उपचयन में ऑक्सीजन आके जुड़ जाता है, ठीक है ना, उपचयन में ऑक्सीजन आके जुड़ जाता है तो उसी तेल या तैलीय पदार्थ जो है, खाद्य पदार्थ, उसमें ऑक्सीजन आके क्या हो जाएगा, जुड़ जाएगा और उस पदार्थ को उपचयित कर देता है, मतलब उसमें उपचयन शुरू हो जाता है, तो वो पदार्थ उपचयित हो जाता है जिससे उनका स्वाद और गंध दोनों बदल जाता है। यह घटना vikritgandhita कहलाती है। इसी घटना को क्या कहा जाता है? vikritgandhita कहा जाता है। फिर से सुनो, एक बार मैं फिर से पढ़ दूं आपको, फिर से बता दूं, फिर उसके बाद समझाता हूं, डेली लाइफ में आपके लिए आपको लाता हूं। जब vikritgandhita की परिभाषा बोर्ड आपसे पूछेगा तो आप डायरेक्ट यही परिभाषा लिखेंगे, जब वसा युक्त या तेलीय खाद्य सामग्री को अधिक समय तक रखा जाता है तब उसके स्वाद और गंध में परिवर्तन आ जाता है, वायु में खुला रख देते हैं तब, ठीक है ना, क्योंकि वायु ऑक्सीजन के सम, वायु जो है, वायु में ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन के संपर्क में आकर तेल या वसा उपचयित हो जाते हैं। जब ऑक्सीजन के संपर्क में आते हैं तो वो जो वसा है वो क्या हो जाता है बच्चा, उपचयित हो जाता है, जिससे उनका स्वाद और गंध दोनों बदल जाता है। यह घटना क्या कहलाती है? vikritgandhita कहलाती है। आप बहुत दिन तक पूड़ी छान के रखेंगे तेल में तो वो भी क्या हो जाएगा, ऐसे वायु में खुला रख देंगे तो दो तीन दिन बाद ख़राब हो जाएगा। आपने देखा है, आपने गुजिया बनाया है, क्या बनाया? गुजिया। गुजिया जब आप बनाते हैं तो कई दिनों तक ऐसे जब रख देते हो, दो से तीन दिन तक उसे आराम से खा सकते हो, अगर फ्रिज व्रिज में नहीं रखते हैं तब ऐसे नॉर्मल। लेकिन अगर आप फ्रिज में नहीं रखे हैं, चार पाँच दिन हो जाता है, एक हफ्ता हो जाता है, तो उसका स्वाद भी बदल जाएगा और उसका गंध भी बदल जाएगा, यानी हो गया ख़राब। कैसे हुआ? क्योंकि ऑक्सीजन वायुमंडल से आई है और उपचयित कर दी उसको, ठीक है ना, वो क्या कर दी, उपचयित कर दी, ठीक है। आगे देखो, आगे की कहानी ये है कि आप जब घी मक्खन निकाला जाता है, मक्खन मक्खन क्या करते हैं, निकाला जाता है, तो आप हमारे आपके घर के लोग धीरे धीरे थोड़ा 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 करके रख देते हैं इकट्ठा, ठीक है ना, तो वो वसा ही है, प्योर वसा है वो। तो जब एक इकट्ठा एक बर्तन में रखा जाता है तो मेरा दावा है कि आप उसे क्या नहीं कर पाएंगे, आ, अगर उसे खोल दिया जाए उस बर्तन को, धीरे धीरे जो इकट्ठा हुआ है, तो आप वहाँ एक मिनट ठहर नहीं सकते, ठीक है ना। उसका गंध दूसरी टाइप का हो जाता है, मतलब उसका गंध बदल जाता है, ठीक, उसे खा भी नहीं सकते, इसलिए उसे हीट पर क्या करते हैं, गर्म करते हैं, फिर उसके बाद उसको उपयोग किया जाता है, तब वो घी बन जाता है, ठीक है। तो इस तरह से ये vikritgandhita, ये घटना क्या कहलाती है, vikritgandhita कहलाती है। यानी कि कोई तैलीय खाद्य सामग्री, वसा युक्त सामग्री आप खुले में नहीं रख सकते हैं। खुले में रखेंगे तो उसका स्वाद और गंध दोनों बदल जाएगा, और स्वाद और गंध बदलने की प्रक्रिया ही क्या कहलाती है, vikritgandhita कहलाती है। और ये क्यों बदलता है, ऑक्सीजन आके ऐड हो जाता है, जुड़ जाता है, ठीक है ना, उपचयित कर देता है उस पदार्थ को। अच्छा, तो ये हो गया। अब बताओ बच्चा, इसको रोकने का भी कोई उपाय है? बिल्कुल है। इसे आप क्या कर सकते हैं, रोक भी सकते हैं। आइए देखते हैं कैसे रोका जाएगा। यहाँ क्या है, यहाँ vikritgandhita को रोकने के उपाय। पहला उपाय, अभी आपको बहुत बढ़िया एग्जाम्पल दूंगा, परेशान मत होना। पहला उपाय क्या है, तैलीय और खा-, वसा युक्त खाद्य सामग्री में उपचयन को रोकने के लिए प्रतिऑक्सीकारक मिलाए जाते हैं। प्रतिऑक्सीकारक यानी ऑक्सीकारक का मतलब हो गया कि ऑक्सीजन आके जुड़ जाए, उसका उपचयन हो जाए, लेकिन उपचयन होने से जो रोकता है उसे क्या कहा जाता है बच्चा, प्रतिऑक्सीकारक, यानी ऑक्सीकरण होने ना दे। तो उसमें आपका विनेगर वगैरह आ जाएगा, विनेगर सिरका उरका जो होता है उसे आप डाल देंगे अचार खटाई में तो वो ख़राब होने वाला नहीं है, ठीक है। या फिर आप नमक भी डाल सकते हैं, नमक भी क्या हो जाएगा, प्रतिऑक्सीकारक हो जाएगा, ठीक है। तो ये समझ गए आपकी जो तेलीय और वसा युक्त खाद्य सामग्री है उसे ख़राब होने से रोकने के लिए उसमें क्या मिलाया जाता है, प्रतिऑक्सीकारक विनेगर वगैरह मिला देते हैं। ये पहला बिंदु हो गया। दूसरा बिंदु क्या कह रहा है, दूसरा बिंदु ये कह रहा है कि खाद्य सामग्री को वसा सॉरी खाद्य सामग्री को वायुरुद्ध बर्तनों में रखा जाता है जिससे उपचयन अपक्रिया धीमी होती है। एक काम और आप कर सकते हैं कि ये जो पदार्थ है वसा युक्त जो गुजिया आपने बनाया है उसे आप क्या करें, ऐसे बर्तन में रख दें वायुरुद्ध, जहां वायु ना पहुंच पाए, ठीक है ना। तो हो सकता है कि वो थोड़े ज़्यादा दिन तक चलेगा, ऐसा नहीं होगा कि ख़राब नहीं होगा, धीरे धीरे ये प्रक्रिया धीमी होगी, लेकिन वो ख़राब होगा, कुछ दिन में ख़राब होगा, ठीक है ना। तो यहाँ देखो लिखा है कि जिससे उपचयन अपक्रिया धीमी हो, तो उपचयन अपक्रिया धीमी होगी तो थोड़ा देर में ख़राब होगा। भाई जब उपचयन अपक्रिया धीमी हो रही है तो थोड़ा देर में ख़राब होगा, लेकिन ख़राब होगा ना। एकदम से रोकना है, एकदम से रोकना है तो आप क्या करते हैं, एकदम से रोकने के लिए आपको क्या करना होगा, जो पैकेट, अच्छा आप अपने उसमें, आप जब छोटे थे, अभी भी छोटे ही हैं, बहुत बड़े नहीं हो गए हो, जब आप चिप्स खरीदते हो, क्या खरीदते हो? चिप्स। तो चिप्स का पैकेट में 10 ग्राम क्या होता है? 10 ग्राम आलू होता है। आलू का चिप्स 10 ग्राम होता है और वो पैकेट 10 रुपये का मिलता है। अब बताओ यार, इतना महंगा 10 ग्राम चिप्स 10 रुपये में मिलता है, जबकि 1 रुपये में होना चाहिए। लेकिन उसमें जानते हो क्या हुआ? 90% पैसा तो ऐसे ही यूज हो गया। आ, आपका उसमें नाइट्रोजन गैस भर देते हैं, उसमें जो पूरा भरा रहता है नाइट्रोजन गैस रहता है। नाइट्रोजन गैस अक्रिय गैस है, क्रिया नहीं करेगा तो क्रिया करता ही नहीं है, इसलिए उसमें से ऑक्सीजन निकाल के नाइट्रोजन गैस भर दिया जाता है। और फिर उसके बाद प्रचार पे, प्रचार पे 90% पैसा यूज किया जाता है उसमें, ठीक है ना। तब वो 10 ग्राम चिप्स आपको 10 रुपये में देता है। सोचो कितना, कै रुपये किलो आलू बिक रहा है। देखो, चिप्स आदि को पैकिंग करते समय, ठीक है, जो चिप्स आप खाते हो मज़े से, मौज से, अमर नमकीन खाते हो और क्या खा लेते हो, तमाम प्रकार के जो नमकीन होते हैं, जो तैलीय पदार्थ होते हैं, जो पैकेट में पैक होके आते हैं, आप देखते हैं कि उसमें हवा भरा रहता है, एकदम हवा भरा रहेगा, आप दबाएंगे उसमें से निकलेगा नहीं। इसका मतलब आपको उस उस हवा का भी पैसा लिया जा रहा है आपसे, बिल्कुल लिया जा रहा है। नाइट्रोजन गैस ऐसे ही वायुमंडल से खींच के ला के पैकेट में थो-, थोड़ी थोड़ी डाल देंगे। अरे भाई, नाइट्रोजन गैस यहाँ से खींचा, पैकेट में ले जाके डाल दिया, क्या ऐसा होगा ना? नहीं होगा, ऐसा नहीं होगा। वो नाइट्रोजन गैस स्पेशल आएगा, वो डाला जाएगा, ठीक है ना, वो बनाया जाएगा, वो क्या किया जाएगा, बनाया जाएगा, वो डाला जाएगा, फिल्टर करके नाइट्रोजन ही डाला जाएगा। हम जो सांस लेते हैं, कहते हैं 78% नाइट्रोजन और क्या ना 21% ऑक्सीजन। इसका मतलब ये है हम दोनों ले रहे हैं ना, ऑक्सीजन ही थोड़ी ले रहे हैं, हम तो सब ले रहे हैं। इसलिए हम कहते हैं कि हम सांस में क्या लेते हैं, मिश्रित वायु लेते हैं। क्या लेते हैं? मिश्रित वायु। तो मिश्रित लेते हैं, सबका मिक्सचर लेते हैं बच्चा। तो चिप्स आदि को पैकिंग करते समय उसमें से ऑक्सीजन गैस को क्या कर दिया, थैली से ऑक्सीजन गैस हटाकर उसमें नाइट्रोजन, नाइट्रोजन गैस, ठीक है ना, नाइट्रोजन गैस यानी कि कम सक्रिय गैस, यानी जो कम सक्रिय गैस है उसे भी आप क्या कर सकते हो, भर सकते हो, ठीक है ना, ताकि चिप्स का उपचयन ना हो और काफ़ी दिनों तक क्या रहे, सही रहे। जो चिप्स का पैकेट आता है उसमें कौन सी गैस भरी जाती है, नाइट्रोजन गैस भर देते हैं, या फिर ऐसी गैस भरी जाती है जो कि कम सक्रिय हो, ठीक है ना, कम सक्रिय हो, ऐसी गैसें भर दी जाती हैं ताकि आप देखें कि 4-5 महीने तक जो पैकेट होता है वो चलता रहता है। जैसे आपका चिप्स का पैकेट है, आज का तो बना है नहीं, हो सकता है कि 3 महीने का पहले बना हो, 1 साल पहले का बना हो, ठीक है ना। तो आप देखते हैं कि सात सात महीने पहले बना है और अब हमारे पास आता है, हम उसे बड़े चाव से क्या करते हैं, खाते हैं। तो क्यों खाते हैं? क्योंकि वो ख़राब नहीं हुआ है। उसमें उसमें मिलाया गया प्रतिऑक्सीकारक, यानी वो ऑक्सीजन हटा के नाइट्रोजन गैस भर दिया गया है और वो नाइट्रोजन गैस क्या करेगा, अब क्रिया ही नहीं करेगा उससे और ना वो ख़राब होगा। अगर हाँ कहीं छिद्र हो गया है, उसमें से गैस निकल गया है, तो पक्का है कि वो ख़राब हो जाएगा। एक चीज़ जब आप कुछ खरीदने जाइए, चाहे वो पार्ले जी का पैकेट हो बिस्किट का, या फिर ट्वेंटी ट्वेंटी का हो, या फिर गुड्डे का हो, जो भी अच्छा से अच्छा हो, वो मैं जो खाता हूँ बता आपको, <clears throat> अमर नमकीन हो गया, या फिर उसके बाद हल्दीराम का कोई भी नमकीन हो गया, या फिर कोई चिप्स हो गया, एक चीज़ आप चेक कर लीजिए, आप उसको ऐसे दबा दिया कीजिए, अगर वो निकल रहा है, अगर वो चिपक गया एकदम से, क्या हो दोनों पन्नी आपस में, ये पन्नी आप ऐसे दबाए एकदम चिपक गया, तो पक्का है वो ख़राब हो चुका है, आप उसे मत लीजिए, ठीक है ना। अगर आप दबाते हैं पैकेट दब नहीं रहा है, उसमें हवा भरा हुआ है, नाइट्रोजन गैस है, तो वो आप तुरंत ले लीजिए, क्योंकि वो जो है सही है अभी। लेकिन जिसमें से गैस निकल गया है, हल्का सा भी सुराख हो गया है, तो वो ऑक्सीजन आ गया है, उपचयित हो चुका है, वो ख़राब हो चुका है, आप उसे ना लें, तो ये आपके लिए सही रहेगा। तो आज हम लोग यही जान चुके हैं। आज आपको जानकर यही खुशी होनी चाहिए कि आज आप लोग एक चैप्टर यानी पहले चैप्टर का क्या कर चुके हो, खात्मा कर चुके हो। कल से हम लोग क्या करने वाले हैं, दूसरा चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं। तो आप फिर मिलेंगे सात बजे। मैं चाहूँगा आज यहीं तक रहे, तो कल आपसे फिर मुलाकात होगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और शेयर करना तो कतई ना भूलें। प्यारा सा कमेंट आप ज़रूर करिएगा, ठीक है ना। तो आज यहीं तक रखेंगे और आगे भी जितने भी वीडियो बनाए हैं आप लोग वहाँ जाके देख लीजिए। तो आज यहीं तक, कल फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।